माँ बहन की गालियाँ दे रहे थे और वो ये गुप्त रीति से अब बताना नहीं चाह रहे थे कि वो कहाँ से किस वजह से हैं और वो नाम बगैर पूछे बिना हमारे विषय में जाने वो मुझ पर वार किए और मैं कहता रहा कि मैं ब्लाइंड हूँ, छोड़ दो। तो ये कहते रहे कि ब्लाइंड है, झूठ बोल रहा है। और मारा सरिये से पीठ पे बाहों में स्वेलिंग हुई तो एक बंदे ने मुझे लगा कि वो स्टूडेंट, वो कहता नहीं नहीं ये सच में ब्लाइंड है, रहने दो।
बीते रात साबरमती हॉस्टल में जिस तरीके के दृश्य, जिस तरीके के डरावने दृश्य खास तौर से आए, जिस तरीके का मंजर था, हमारे साथ बातचीत करने के लिए हैं Surya Prakash और ब्लाइंड स्टूडेंट हैं, इसी जेएनयू हॉस्टल में रहते हैं, साबरमती हॉस्टल में। इनके साथ भी बीते रात मारपीट हुई है, काफ़ी मारपीट हुई है उनको, तो उनसे बातचीत करते हैं कि क्या क्या कुछ हुआ। Surya Prakash, क्या कुछ हुआ सिलसिलेवार ढंग से शुरू से अंत तक सारी चीज़ें जो आपके साथ हुई खास तौर से, वो बता दें हमारे दर्शकों के लिए।
बिल्कुल सर, मैं, मेरा नाम Surya Prakash है और मैं मास्टर्स यहीं से किया हूँ। पेरियार छात्रावास में मैं पहले था। पाँच अगस्त को इस रूम में मैं शिफ्ट हुआ हूँ। उससे पहले ये जिनका रूम था, ये जो आप रूम में पोस्टर्स देख रहे हैं, ये उनके लगाए हुए हैं, तो मेरा पोस्टर से कोई ताल्लुक नहीं है, मैं पहले ये क्लियर कर दूँ।
अच्छा।
उसके बाद ये जो ऐतिहासिक घटना कल घटित हुई है उसकी नींव परसों या नरसों पड़ चुकी थी।
हम्म, हम्म,
परसों शाम से दोपहर से यहाँ वाईफाई नहीं आ रहा है, रजिस्ट्रेशन बंद हो गए हैं, किसी का रजिस्ट्रेशन कोई चाह के भी नहीं कर सकता।
हम्म।
और कल मैं सुन रहा था कि इधर उधर लड़ाई हो रही है, यहाँ के ग्रुप यहाँ पे पहुँच रहे हैं, ढाबे पे पहुँच रहे हैं। चार बजे एक मॉब आती है सर, और वो ABVP और लेफ्ट वालों को ABVP ABVP करके कुछ पंडित कोई किसी का नाम ले रहा है और वो कहती हुई, चिल्लाती हुई, शोर मचाती हुई, तोड़ फोड़ मचाती हुई, गालियाँ देती हुई चली जाती है।
Surya Prakash, आप जेएनयू में किस चीज़ की पढ़ाई पढ़ते हैं और कब से जेएनयू में हैं आप?
मैं संस्कृत संस्कृत विषय से हूँ, पिछले तीन सालों से मैं पढ़ाई कर रहा हूँ। मेरा राजनीतिक पार्टी से किसी से कोई लेना देना नहीं होता है और मैं अपने पढ़ाई से पहले पढ़कर मैं इस लायक बन जाऊँ कि मैं राजनीति में अपने को सुरक्षित और अपने आप को दिखा सकूँ कि मैं इस योग्य हूँ कि मैं राजनीति कर सकता हूँ। तो मैं पढ़ाई कर रहा था, मैं हमेशा की तरह मेरा यूपीएससी की तैयारी मेरी चल रही है और मैं पढ़ाई कर रहा था कल। और कल पढ़ाई करते करते जब मोब आई तो मैं चुप रहा।
ये कितने बजे की बात है जो सब?
ये चार बजे के बाद जो दूसरी मोब आई है सर, वो लगभग छः बज के पचास मिनट या पैंतालीस मिनट पे आई है और छः बज के पैंतालीस मिनट के आसपास वो शोर मचाना शुरू किए।
अच्छा। अच्छा।
मैंने मैंने दरवाजे को लॉक किया और दरवाजे को जब मैंने लॉक किया तो वो आए और ऊपर का जो विंडो है उस पर बहुत ज़ोर से एक सरिया मारा और वो शीशा सीधे मेरे सिर पे आके लगा। मैं वहाँ पे चेयर के साथ बैठा हुआ था। ये चेयर आप देख रहे होंगे, इस चेयर के साथ मैं वहाँ बैठा हुआ था।
और वो लोग जो मारते समय या शीशा तोड़ते समय क्या कुछ बोल रहे थे, आपने क्या कुछ सुना?
वो माँ बहन की गालियाँ दे रहे थे और वो ये गुप्त रीति से अब बताना नहीं चाह रहे थे कि वो कहाँ से किस वजह से हैं, और वो नाम बगैर पूछे बिना हमारे विषय में जाने वो मुझ पर वार किए। और मैं कहता रहा कि मैं ब्लाइंड हूँ, छोड़ दो, तो ये कहते रहे कि ब्लाइंड है, झूठ बोल रहा है। और मारा सरिये से पीठ पे, बाहों में स्वेलिंग हुई। तो एक बंदे ने, मुझे लगा कि वो स्टूडेंट, वो कहता नहीं नहीं ये सच में ब्लाइंड है, रहने दे यार। और फिर वो उनके मुंह से शराब की बदबू आ रही थी। शराब में व्यक्ति डर और दया तो उसके नाम की चीज़ होती ही नहीं, निडर होके और निर्दयता से वो जिस मर्जी को मारे जा रहे थे। मतलब इस हॉस्टल में जो भी था, जिसका दरवाज़ा टूट गया वो सुरक्षित नहीं बचा उस दौरान।
आपके साथ जो मारपीट हुई उसके बाद भी आपको किसी तरीके का थ्रेट आ रहा है क्या?
बिल्कुल सर, मेरे को कॉल्स आ रही हैं और बार बार ये बताया जा रहा है कि तुम्हें मीडिया फेस नहीं बनना है और तुम चैनल पे आ रहे हो, दिख रहे हो साफ साफ, तुम मत बताओ, तुम कुछ मत बोलो, तुम्हें गलती से मारा गया है, तुमने कभी किसी का कुछ नहीं किया है, तुम मत कुछ करो। और अभी भी आपके सामने कॉल आई थी सर, बार बार कॉल्स आ रही हैं, हर दस पंद्रह हर बीस मिनट पे कॉल आ ही जा रही है और धमकियाँ दिया, धमकी दे रहे हैं लोग कि तू सुरक्षित नहीं रहेगा, तेरे प्रति संवेदना।
तो इस तमाम सिचुएशन के बारे में आपने यहाँ जो हॉस्टल के वार्डन या पुलिस को इत्तला किया?
पुलिस को खबर, पुलिस को इत्तला करने के बाद सर पुलिस कहती है कि तुम्हारी ये मटर गश्ती चलती रहती है, तुम लोगों का आए दिन यही सब चलता रहता है, तुम लोग हमें इस पचड़े में मत डालो, तुम लोग जियो और जीने दो यार, क्या कर रहे हो तुम लोग। और सर चार बजे जो मॉब आई थी उसके बाद पुलिस यहाँ पे थी, और जैसे ही मॉब दूसरी आई तो पुलिस यहाँ से गायब, और जब मार पिटाई हो गई, लोग हॉस्पिटल जाने लगे, फिर पुलिस प्रकट हो गई।
अच्छा, जब
ऐसा लगा कि कोई जैसे वो अवतर, जैसे कोई दैवीय प्रेरणा हो रही हो कि अचानक वो प्रकट हो जा रहे हैं, अचानक वो लुप्त हो जा रहे हैं इनविजिबल रूप से।
आमतौर पे Surya Prakash ये कमरे जो होते हैं दो लोगों के अलॉट होते हैं। उस समय ऐसा हो रहा था कि कई जगह ऐसा लोग कह रहे हैं कि एक कमरे में आठ आठ दस दस स्टूडेंट्स तक छिपे हुए थे। आपके कमरे में भी कोई आपके साथ छिपा हुआ था या आप अकेले थे?
नहीं सर, मैं अपने कमरे में अकेला था, क्योंकि मैं पढ़ रहा था, इसलिए मेरे साथ कोई स्टूडेंट आएगा भी तो वो जानेगा कि ये बातचीत तो करेगा नहीं, तो इसलिए वो कोई आया ही नहीं था।
बिल्कुल
और मेरे रूम की कुंडी पूरी ऊपर जाकर मुड़ती नहीं है, इसलिए वो टूट गई सर। और फिर सर इन लोगों ने बहुत बुरी तरीके से व्यवहार, सर आप अभी कल आए होते तो आपको इस रूम का पिक्चर अलग नज़र आता। शीशा पूरे बेड पे, पूरे अलमारी पे, पूरे टेबल जितना भी आप देख रहे हैं सब पे फैला हुआ था सर।
आप यहाँ की ये कैंपस बहुत पॉलिटिसाइज्ड है, आपका कभी भी किसी लेफ्ट या किसी राइट या किसी लेफ्ट ऑफ सेंटर से एसोसिएशन रहा है?
किसी भी राजनीतिक पार्टी नहीं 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 सर, मैं बिल्कुल किसी भी पार्टी से लेना देना मेरा कुछ भी नहीं है। मैं अपने आप से और अपने दोस्तों साथियों से साथ रहता हूँ, सभी मुझे जानते हैं। मैं अपनी पढ़ाई से और अपनी मस्ती में रहता हूँ सर, मेरा किसी से कोई मतलब नहीं होता है सर। लेकिन कल मुझे जब बे बेवजह मारा और उसके बाद जब फ़ोन पे धमकियाँ दिए ये लोग, तब से मैं अब अंदर से बिल्कुल मैं सोच रहा हूँ कि यदि मैं आप लोगों को बिना बताए मेरे साथ कुछ होता है तो कल को मीडिया या पुलिस या और लोग ये ना कहें कि बता दिया होता।
अभी किस तरीके के फ़ोन आ रहे हैं आपको?
फ़ोन आ रहे हैं अननोन नंबर से और धमकियाँ मिल रही हैं सर कि तू सुरक्षित नहीं रहेगा, तुझे मीडिया में कुछ भी नहीं कहना है वरना तू सुरक्षित नहीं रहेगा।
क्या कुछ कह रहे हैं वो लोग? अच्छा, ये भी कह रहे हैं आपसे कि आप बता रहे थे कि गलती से तुझे।
हाँ जी सर। हाँ हाँ, तुझे गलती से मारा है और तुझे जो है मैंने देखा नहीं, हम लोगों ने परखा नहीं, तू ब्लाइंड था, तूने कभी किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा है, तू मीडिया में मत आ, तुझे जो भी मुआवजा जो भी चीज़ चाहिए हम प्रोवाइड कराएंगे, लेकिन तू मीडिया में कुछ मत बता, क्योंकि कल से लल्लन टॉप और पता नहीं कहाँ कहाँ के लोग आए हैं सर, सारा मेरा वीडियो फोटो लेके चले गए हैं।
हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा, तो ये क्या आप जो कमरा है खास तौर से आपके कमरे के बाहर भी आ, हम देख सकते हैं दरवाजे पर खास तौर से कि दरवाजे पर अंबेडकर का एक पोर्ट्रेट लगा हुआ है, लेफ्ट हैंड साइड में भी अंबेडकर का।
हाँ जी सर।
क्या कुछ वो लोग जब वो ऐसा आपके साथ जब मारपीट हो रही थी तो इसके बारे में भी कुछ बोला उन लोगों ने?
ये सर मैं पाँच नहीं, अंबेडकर, बिरसा और फूले का कोई नाम नहीं ले रहे थे, वो माँ बहन की गालियाँ दे रहे थे जो आमतौर पे गुस्से में कोई देता है। देखिए सर फिर कॉल आ गई मेरे पास, इसी तरह की कॉल बार बार आ रही है सर, और वो मेरा मेंटली सर मेरा टॉर्चर हो रहा है।
आप आप आप, आप बात कीजिए तो लाउड लाउड कर।
नहीं नहीं नहीं, hello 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 sir, देखिए आवाज़ नहीं आती है सर, और वहाँ से इसी तरह की आवाज़ आती है। यहाँ पे नेटवर्क का इशू है और अभी मैं बाहर जाऊँगा तो वो फिर मुझे बार बार कॉल करेंगे और इस तरह के मुझे बार बार दहशत में डाल रहे हैं सर। मुझे बोल रहे हैं कि तुझे मीडिया के सामने आना ही नहीं है।
तो ये हमारे साथ बातचीत करने के लिए थे Surya Prakash. इनको फ़ोन भी आ रहे हैं लगातार थ्रेट्स कि तुम मीडिया से बातचीत मत करो। जेएनयू के रिसर्च स्कॉलर हैं संस्कृत के। हम इस बातचीत से आपको रूबरू करा रहे हैं The Bihar Mail के लिए। मैं विष्णु नारायण, बहुत धन्यवाद।